हेलो एवरीवन, दिवाली का त्यौहार तो बीत चुका है और अब आएगा छठ पूजा का पर्व, जो दिवाली के छः दिन के बाद आता है। और छठ पूजा में फलों के साथ कुछ हम मीठा भी बनाते हैं और वो ट्रेडिशनल मीठा यानी ठेकुआ बनता है और बहुत से लोग इसे मीठा खस्ता भी कहते हैं। तो आज हम इस मीठा ठेकुआ को ही बनाएँगे, जो बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता बन के तैयार होगा। तो बनाना शुरू करते हैं इसे। तो यहाँ ठेकुआ बनाने के लिए हमने लिया है गेहूँ का आटा और आधा कटोरी मैदा लिया है। आप चाहे तो दोनों कटोरी आप गेहूँ का आटा से बना सकते हैं, दो कटोरी गेहूँ का आटा लेकर या फिर डेढ़ कटोरी आटा लेकर। तो इस तरह से हमने यहाँ पे चीनी ले लिया है, आधा कटोरी पीस के ले लिया है, मिक्सर में चीनी को पीस लिया अच्छी तरह से। और अब चलते हैं गेहूँ के आटे को दूसरे में ट्रांसफ़र कर लेते हैं जिसमें हमें डो तैयार करना है। तो कोई गहरा बर्तन ले लेंगे, उसमें हम डाल लेते हैं इन चीज़ों को। तो आप चाहे तो यहाँ पे दो कटोरी गेहूँ का आटा का यूज कर सकते हो या फिर दो कटोरी मैदा ले सकते हो या फिर डेढ़ कटोरी से बना सकते हो गेहूँ का आटा या मैदा लेके, या फिर दोनों से मिला के बना सकते हो। तो यहाँ पे ले सकते हमने डाल लिया है यहाँ पे एक चम्मच कुटा हुआ इलायची पाउडर, एक चम्मच सौंफ लिया है बारीक वाला, और इसमें डाल लेते हैं दो से तीन चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट। और अब इसमें डाल लेंगे, इसमें डाल लेते हैं देसी घी। तो देसी घी से मोइन लगाइए, अच्छा रहता है ठेकुआ में। तो इसे हम चम्मच से ले लेते हैं, चार से पाँच चम्मच हम ले लेंगे। हमने पाँच चम्मच यहाँ पे घी का यूज किया है और इस तरह से हम इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। तो पाँच चम्मच हमने यहाँ पे घी डाला है, बड़े चम्मच से ही है घी। और इस तरह से हम इसे अच्छी तरह से मिला के मैश कर लेते हैं ताकि आटे और मैदे में अच्छी तरह से मिल जाए। तो आप देख सकते हो अच्छी तरह से बाइंड हो जा रहा है हल्के हाथ से ही, और इसमें मोयन हमने जो डाला है वो परफेक्ट है। तो अब क्या करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे एक चम्मच के लगभग हमने खड़ा चीनी डाला है, यानी कि साबुत चीनी जो होता है वही हमने इसमें डाल दिया है। इससे क्या होता है, खस्ता जब बन के तैयार होगा यानी मीठा ठेकुआ जब बन के तैयार होगा तो थोड़ा सा अच्छा लगता है देखने में, चीनी ऊपर से दिखता है तो और अच्छा भी लगता है। तो अब डाल लेते हैं चीनी पाउडर जो हमने पीस के मिक्सर में लिया था, तो उसे हमने डाल लिया है यहाँ पे। तो आप मीठा अपने पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो, जितना मीठा आपको ठेकुआ बनाना है आप उसी हिसाब से इसमें चीनी कर लो टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो इस तरह से इसमें मिला के सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेना है। और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए, नॉर्मल पानी ही डालकर हम इसका एक सख्त डो तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट डो हमें इसका तैयार नहीं करना है।
थोड़ा सा टाइट ही डो हम तैयार करेंगे खस्ता के लिए। तो इस तरह से हमने इसका डो तैयार कर लिया, आप देख सकते हो। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है और इसे हम ढक देंगे दस मिनट के लिए, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। तो दस मिनट के बाद हम इसे फिर से ले लेंगे और इसे अच्छी तरह से मैश करके चिकना कर लेते हैं। और फिर इसके बाद हम इसके पेड़े तैयार कर लेंगे। जितना बड़ा हमें ठेकुए की साइज़ रखनी हो, उस हिसाब से हम इसके लोइयाँ बना लेते हैं। छोटा बड़ा जितना पसंद हो आप उसी हिसाब से आप इसके लोइयाँ तैयार कर लीजिए सारे पहले एक साथ। तो हमने सारे लोइयाँ इसके तैयार कर लिए हैं और हाथों से थोड़ा सा हथेली पे लेते हुए इसे गोल शेप दे देंगे, चिकना कर लेंगे ताकि ठेकुआ जब हम बनाएँगे तो वो बढ़िया से बन के तैयार हो जाए चिकना। तो इस तरह से सारे जो लोइयाँ हमने तैयार किए उसे चिकना पहले कर लेते हैं हाथ से घुमाते हुए हथेली पे। और फिर उसके बाद हम इसे सांचे में छापेंगे, जो आता है लकड़ी का ठेकुआ बनाने वाला सांचा डिज़ाइन, उस पर हम इसे छाप के तैयार करेंगे दाब के। तो इस तरह से हम पहले इसे तैयार कर लिए लेते हैं। तो ये हमारे हो, तैयार हो चुके हैं लोइयाँ। और अब क्या करते हैं, लेते हैं सांचा, जो हम लकड़ी का खस्ता या मीठा ठेकुआ बनाने के लिए रहता है घरों में। तो ये हमें मिल जाता, ऑनलाइन भी मिल जाएँगे और या आप मार्केट में भी इसे आप ले सकते हो, मार्केट में भी ये मिलते हैं, आसानी से ये मिल जाते हैं। तो इस तरह से हमें इसमें सबसे पहले ग्रीस कर लेना है ऑयल या घी से, और उसके बाद एक एक लोइयाँ रखते हुए हथेली से दबाते हुए इसे हम इस पर प्रेशर डालते हुए इसे हम बढ़ा लेंगे जितनी बड़ी साइज़ की हमें ठेकुआ रखना है। तो जहाँ तक हो सके ठेकुआ बहुत मोटा नहीं बनाइए, नहीं तो अंदर तक क्रिस्पी ये नहीं हो पाता है। तो इसे थोड़ा सा पतला बनाइए जिस तरह से मैंने तैयार किया है। ना बहुत ज़्यादा पतला हो ना बहुत ज़्यादा मोटा हो। पतला हो जाएगा तभी ये टूटेगा तलते समय, इसलिए तो उतना ही प्रेशर दे के इसे पतला करिए जितना ये आसानी से आप इसके तल के देख सकते हो, निकाल सकते हो, यानी टूटे नहीं। और बहुत ज़्यादा मोटा भी रहेगा तो ये अंदर से क्रिस्पी नहीं हो पाएगा अंदर तक, तो इसलिए बहुत ज़्यादा मोटा भी हमें इसे नहीं रखना है। तो हल्का हल्का इसे हाथ से हथेली से दबाते हुए हमें इस सारे जो हमने लोइयाँ तैयार किए हैं उसको पहले हम खस्ता तैयार कर लेते हैं, मीठा ठेकुआ बना लेंगे। तो आप देख सकते हो इस तरह से हमने छाप के सारे ठेकुए को तैयार कर लिया है। और अब चलते हैं इसे तलने के लिए। तो हमने गैस ऑन करके कढ़ाई रख लिया है। कढ़ाई में तेल भी हमारे गर्म हो चुके हैं। थोड़ा सा हमने आटे का पोर्शन डाला है, वो अच्छी तरह से तेल हमारे गर्म हो चुके हैं। तो बहुत तेज़ फ्लेम पे हमें इसे नहीं डीप फ्राई करना है, लो फ्लेम पे ही हमें खस्ते को निकालना है, बना के तल के निकालना है, तभी वो अंदर तक क्रिस्पी रहेगा। तो इस तरह से हम इसमें डाल देते हैं। तेल हमारे गर्म हो चुके हैं।
और बहुत ज़्यादा तेल गर्म नहीं होने चाहिए, हल्का गर्म होने चाहिए। तो इस तरह से हमें थोड़े थोड़े ठेकुए को डालकर इसमें तलना है, बहुत ज़्यादा एक बार में नहीं डालेंगे, नहीं तो टूटने का डर होता है। तो इस तरह से हमें डीप फ्राई कर लेना है ठेकुए को। और जब अच्छी तरह से एक साइड का थोड़ा सा टाइट हो जाए तब हम दूसरे तरफ़ इसे उलट देंगे और इस तरह से हमें उलटते पुलटते हुए ठेकुए को तैयार कर लेना है। अच्छी तरह से जब लाल हो जाएगा, यानी मनमाफिक कलर आ जाए, अच्छा सा क्रिस्पी हो जाए, तब हम इसे निकाल लेंगे तल के। तो आप देख सकते हो ये तल रहा है और हमने गैस के फ्लेम को एकदम लो रखा है ताकि अंदर तक ये क्रिस्पी हो जाए। और ये अच्छी तरह से लाल हो चुका है, इसे हम निकाल लेते हैं। तो इस तरह से हमें सारे ठेकुओं को बना के तल के निकाल लेना है। आप चाहे तो यहाँ पे सिर्फ गेहूँ के आटे से भी बना सकते हो। मैंने तो दोनों लिया था, आधा कटोरी मैदा लिया था और एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया था। आप चाहे तो यहाँ पे दो कटोरी भी ले सकते हो। और मोयम उसमें एक से दो चम्मच आप बढ़ा दोगे तो अच्छा परफेक्ट मोयम इसमें लग जाते हैं। तो इस तरह से हमने सिर्फ डेढ़, सब मिलाकर डेढ़ कटोरी ही लिया था। आप चाहे तो दो कटोरी, तीन कटोरी, जितनी भी ज़रूरत हो आप उसी हिसाब से लीजिए और उसका रेशियो जो है घी का और चीनी का आप बढ़ा लीजिए तो ठेकुआ अच्छा बन के तैयार हो जाता है। आप चाहे तो यहाँ पे नारियल जो होता है, नारियल का गोला, उसके छोटे-छोटे बारीक कटिंग भी इसमें डालकर आप इसे बना सकते हो और वो भी अच्छा लगता है ठेकुआ में जब पड़ता है तो। इसके साथ ही आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल के आप बना सकते हो, इसे तैयार किया जा सकता है, वो भी खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो इस तरह से हमने सिर्फ इसमें डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर ही डाला है और यहाँ पे इस तरह से हम सारे ठेकुओं को तैयार कर लेंगे और लो फ्लेम पे ही करेंगे तभी अंदर तक क्रिस्पी हो पाएगा। तो इस तरह से हमने सारे ठेकुए को तैयार कर लिया है और आप देख सकते हो कि ठेकुआ हमारा बहुत ही देखने में भी बढ़िया लग रहा है और बहुत ही खस्ता और क्रिस्पी बन के ये तैयार हुआ है। बहुत ही आसानी से मात्र 10 मिनट के अंदर आप इसे बना के तैयार कर सकते हो। मैं इसे तोड़ के भी दिखा रही हूँ, बहुत ही खस्ता बन के तैयार हुआ है और ये अंदर तक पूरा सिक चुका है।
तो फ्रेंड्स, आप भी इसी तरह से बनाइए और इसे इंजॉय करिए और छठ पूजा में इसे चढ़ाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक अलग डिश और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।